आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं future retail stock के बारे में। इस स्टॉक को लेकर के हमने आपको काफ़ी पहले से कहा कि अगर आप ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं तो पोजीशन को लाइट कर ले और अगर आप फ्रेश पोजीशन बनाना चाहते हैं तो इस स्टॉक को इग्नोर करें। जैसा कि आपने देखा कि इस स्टॉक में कंटिन्यूस डाउन ट्रेंड दिखा और लगभग 30-40 परसेंट से ज़्यादा की गिरावट पिछले लगभग डेढ़ महीने के आसपास के ड्यूरेशन में हुई है। इससे पहले हमने इस स्टॉक के जो बिडिंग प्रोसेस होना था डील को लेकर के, वो भी हमने देखा, जहां शेयर होल्डर और जो नॉन गारंटीड लोन बिडर थे उन्होंने इसके सहमति में दिया, जबकि सिक्योर्ड लोन वाले जितने भी बैंक थे, SBI, bank of Baroda, bank of India, इन्होंने इसको रिजेक्ट करा। इसके बाद एक ही ऑप्शन बचता है कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी का। इंसॉल्वेंसी पे जाने पे क्या वैल्यू मिलती है, बहुत सारे हमने ऐसे भी देखे जिसमें वैल्यू कुछ भी नहीं मिला, जो भी डेट खत्म करने के बाद, तो शेयर होल्डर को मिलता है क्या, बाबा जी का ठुल्लू। इस समय स्टॉक का जो परफॉर्मेंस है वो आपके साथ ही है और बहुत सारे लोग को लोअर सर्किट अपर सर्किट नहीं पता होता है। लोअर सर्किट ऐसा सर्किट है, ऐसा प्राइस है जिसपे कोई भी बायर नहीं होते, ओनली से, सेलर होता है, तो वो लोअर सर्किट कहलाया जाता है, क्योंकि एक ही दिन में हंड्रेड परसेंट शेयर नहीं गिरे, इसीलिए एक सर्किट बना गया, बनाया गया है सिक्योरिटी के द्वारा। और ऐसे ही अपर सर्किट होता है जहां बस बायर हो सेलर जीरो हो, तो उसको अपर सर्किट कहते हैं। इस समय स्टॉक लोअर सर्किट में है, यहाँ से बाइंग या एवरेज आउट करने की गलती बिल्कुल नहीं करें। कुछ ऐसा बहुत बड़ा या पॉजिटिव न्यूज आता है तभी इस स्टॉक में कमबैक दिखेगा, नहीं तो ये स्टॉक कंटिन्यूस आपको गिरते हुए दिखने वाला है।